पिग्मन्टेशन आजकल बहुत ही आम बात है क्योंकि जादातर लोग इससे परेशान रहते हैं इसके पीछे कई रीजन्स हो सकते हैं जैसे की लगतार धूप में रहना, खराब लाइफस्टाइल, याने की डाइट ठीक सना लेना और जंक फूर्ट ज्यादा खाना इसके अलावा महिलाओं में पिग्मन्टेशन कई बार प्रेग्रेंसी की वज़ा से और हार्मोनल चेंजिस के कारण भी हो सकती है पिग्मन्टेशन के निशान चेहरे को बहुत भद्दा बना देते हैं और यही वज़ा है कि हर कोई इनसे छुटकार पाना चाहता है अगर आप भी पिग्मन्टेशन से परेशान हैं तो इसके लिए आपने अब तक बहुत सी क्रीमे यूज़ की होंगी और पालर में जाकर बहुत से महंगे महंगे ट्रीटमेंट भी करवाए होंगे बट रिजल्ट जीरो बलकि कई बार ऐसा होता है कि समस्या कम होने की बज़ाए और ज़्यादा बढ़ जाती है इसके अलावा बहुत से लोग यूट्यूब पर वीडियो सर्च करते हैं और उनमें बताई गई होम रेमेडिस को भी फॉलो करते हैं बट उससे भी कुछ ज़्यादा नहीं होता तो अब सवाल ये है कि आखिर कैसे चहरे की जायों से जान छुड़ाई जाए तो इसके लिए आज मैं आपको दो तरीके बताने वाली हूँ जिनको आपको अच्छे से फॉलो करना होगा अगर आप मेरे बताये गए इन दोरों तरीकों को फॉलो करती हैं तो आप 100% पिग्मेंटेशन से छुटकारा पाने में काम्याब हो सकेंगी पहला तरीका है कि आप अपने खाने पीने की आदत को सुदारें चहरे पर जो आले धब्बे यानि की जाईयां पड़ती हैं वो विटाइमिन 12 की कमी से होती हैं इसलिए अपने डाइट में आपको केला नीबू संत्रा अंगूर अमरूद दूद दही पनीर हरी सबसियां शामिल करनी चाहिए दूसरा तरीका है आप अपने चहरे पर फेस पेक लगाएं इसके लिए आपको एक चमच बेसन लेना है और उसमें चुटकी भर हल्दी डालकर उसे अच्छे से मिला देना है और फिर इसमें कच्चा दूट डालना है पेस्ट बनाने के लिए जब यह तीनों चीजे लगा लें इस फेस पेक को आपको हफते में कम से कम दो से तीन बार इस्तेमाल करना होगा दीरे दीरे आप देखेंगी कि आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलने लगेंगे और आपकी स्किन पर काला पंजो होगा वो दूर होने के साथ साथ एक अच्छा सा गलो भी आएगा स् अगर आपकी इसमें थोड़ी सी भी हैल्प हुई हो तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें अगर आपको कुछ भी मुझसे पूछना है तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइ-ब